जहें दोस्तों स्वागत है आप सभी का इस All-in-One सीरीज में जिसमें आम एक नहीं बलकि दो ऐसे नियूस पेपर कवर करते हैं जो हमारे एक्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्ण्ट है एक मतलब The Indian Express और दूसरा मतलब The Hindu और देखे इस सीरीज के साथ साथ रात को 8 बजए एक और सीरीज आती है जिसका नाम है कौन बने का आयोस ओफिसर वो सीरीज आप जरूर देखिए क्योंकि उसमें हम MCQs जो है वो कवर करते हैं करंट अफेर पर बेस्ट उसी के साथ है जो स् पर देखने करूंगा मैं मयूर मोगरे सबसे पहले मैप बेस्ट एक्ससाइज देख लेते हैं तो यहाँ पर आफ्रिकन कंट्री जो है वो आपको नजर आ रही होगी यहाँ पर है युगांटा यहाँ पर है केनिया यहाँ पर है तंजैनिया इन तीन कंट्रीज के बीच में आपको एक लेक नजर आ रहा होगा अब यह लेक का नाम क्या है यह आपको बताना है काफी आसान है उसी के साथा जो भी एक्स्ट्रा इंफोर्मेशन आपको इस लेक के बारे में आफिर इन कंट्रीज के बारे में होगी तो वो भी आप लिग सकते हो आपको करना क्या है वी टेलिग्राम चाल पर फॉलो कर सकते हो लिंक सभी की डिस्क्रिप्शन में दीवी है अब देखे सबसे पहले इंडियन एक्सप्रेस अगर हम पेपर देखते हैं तो उसमें एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग आर्टिकल दिया हुआ है उनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में उसी काफी इंट्रेस्टिंग है और काफी इंपॉंट है एक्जाम ओरियंटेट मतलब हमारा जो पॉलिटी का पेपर आता है उसमें जीएस के परस्पेक्टिव से भी और प्रिलिंस के परस्पेक्टिव से भी काफी इंपॉंट हो जाता है उसी के सासाथ यहां पर यमेन जो है इस पर एक article आया है Red Sea, Redliness अब इसमें भी थोड़ा history की पर लेके गया है उसे के साथ थोड़ा geographical background जो है उसके बारे में बताया गया है तो अब देखें यहाँ पर जो अरब spring है वहाँ से लेकर अब तक जो यह ward चल रहा है उसके regarding में आपको पूरी की पूरी information देदूँगा एक story के जरीए हम देखेंगे जिससी के आपको जो Yemen युद्ध है उसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी तो यह हम अच्छी तरीके से comprehensively देखेंगे उसी के साथ साथ जब हम editorial section देखते हैं तो उसमें हमें यह वाला article तो हम discuss करी रहे हैं उसी के साथ यहाँ पर यह काफी एक interesting article है जिसमें काफी एक important चीज बताई गई है मतलब जो हमारा parliament है उसका बहुत अच्छा productive parliament निकला है तो उसके regarding यहाँ पर बताया गया है कि किस तरीके से productive है quality और quantity उसके बारे में हाँ पर जो बाते हैं वो बताई गई है उसी के साथ यह जो चीज है यह हमारे लिए important नहीं है और उसी के साथ यह भी हमारे लिए important नहीं है और यह जो है यह stimulus के बारे में बोल रहे हैं कि आप जो stimulus हम देख रहे हैं ना कि यहाँ पर जो आप स्लोड़ाओन आया है economy में तो stimulus देनी के बात कर रहे हैं कि सरकार ने stimulus देना चीए लेकिन यहाँ पर यह बोल रहे हैं कि stimulus मत दीजिए इससे नुकसानी होने वाला है क्योंकि यह बोल रहे हैं कि आप जितना बता रहे हो fiscal deficit आपको भी बता है और हमको भी बता है कि fiscal deficit जो आप 3.3-3.4% बता रहे हो उससे कई जादा है इसलिए अभी अगर आप fiscal stimulus दोगे जादा उधार लोगे तो problem create हो जाएगे तो यहीं यहाँ पर बताया गया है economics related हमने कई articles देखे हैं इसलिए देखेंगे नहीं इसमें खास सिभी यही है कि stimulus ना देने की बात की गई है उसी के साथ the Hindu अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर Saudi oil facilities पर जो attack किया गया है उसके regarding बात की गई है हमने already the Indian Express में कल ही यह article आ गया था तो detail में हमने अच्छे तरीके से देखा है कि क्या impact हो सकता है भारत पर भी जो भारत में rates बढ़ेंगे, oil के rate बढ़ेंगे, जो inflation ने वह आ सकता है तो यह सारी चीज़े हमने already cover की है कल के ही paper में अब यहाँ पर अगर कश्मीर के बारे में बताया गया है कश्मीर के बारे में देखिए हमने कई बार देखा हुआ है इसलिए बार बार वही चीज़ देखने में कोई मतलब है नहीं उसी के सासाथ यहाँ पर pipe dreams, ground reality के बारे में बात की गई है अब यह काफी important है क्योंकि कौन-कौन सा water polluted है, कौन सा unpolluted है उसी के सासाथ सरकार ने यहाँ पर क्या करना चाहिए काफी चीज़ों के बारे में बताया गया है solution oriented है, तो exam perspective से काफी important है उसी के सासाथ यहाँ पर जो deadly spread है उसके बारे में बताया गया है, जो messels है उस disease के बारे में, तो काफी important है अब यहाँ पर देखे सिब जो मैसल से उसके बारें बताया गया है लेकिन इसी से connected एक और है रूबेला तो दोनों जो है वो हम अच्छी तरीके से देखने ही कोशिश करेंगे क्योंकि अगर सिर्फ न्यूस पेपर में जो आ रहा है वो ही मैं आपको बताऊँ तो उसमें मतलब क्या रहेगा मतलब तो तब है आपको देखने का जब मैं extra information आपको provide करूँ और easy way में provide करूँ तो यही काम मेरा है तो यहाँ पर मैं वो करूँगा ही जो भी related information है exam oriented वो सब कुछ हम cover करेंगे तभी तो यह series high yield series कहलाएगी जो आपके exam में काफी helpful रह सकती है उसी के सासथ यहाँ पर animal friendly food is animal friendly तो यह जो है यह एक अलग type का meat की बात कर रहा है और देखे एक होता है normal meat जो animal का meat होता है और दूसरा है clean meat मतलब यहाँ पर यह clean meat की बात कर रहा है यह वाला article तो देखेंगे clean meat basically होता क्या है तो शुरू करते हैं यहाँ पर आ रहा है हमारा सबसे पहला uniform civil code अब यह हमारे GS paper 2 के लिए काफी important है अब लास्ट विक Supreme Court में जो case चर रहा था उसमें उन्हें describe किया कि जो गोवा है वो एक shiny example है uniform civil code का मतलब गोवा में हमें बहुत अच्छी तरीके से uniform civil code जो है वो देखने को मिलता है अब सवाल ही आता है कि uniform civil code क्या है और अगर पूरे भारत में यह लागू होता है तो उससे किस तरीके से benefit हो सकता है हमारे सम्विधान में इसके क्या provisions दिये गए है सब कुछ बहुत important है तो सबसे पहले हम देखते है uniform civil code basically क्या है uniform civil code का मतलब होता है आसान शब्दों में कि one law for entire country मतलब एक ही law रहना चाहिए पूरे country के लिए अब तो वही है मतलब अगर किसे ने murder किया तो फिर murder सभी तरब उसका जो सजा है वो एक ही तरीके की है मतलब अगर आप आसाम में murder करते हो या मारस्टर में murder करते हो बात तो एक ही है murder ही है एक ही law है लेकिन यहाँ पर इस law की बात नहीं हो रही है यहाँ पर हो रही है, जो religion perspective के laws होते हैं, जो community perspective के laws होते हैं, जैसे कि marriage, divorce, उसी के सासाथ जो inheritance होता है, मतलब जो विरासत में दी जाती है, तो यह जो laws है, इसके regarding law अलग-अलग है, एक law हमें हमारे country में देखने को नहीं मिलता है, और अगर यह सब के लिए एक law लाया जाता है तो वो कहलाएगा uniform civil code, अब देखिए आपको यहाँ पर confused यह नहीं होना है, कि मतलब शादी जो है, इस डंकी ही होगी, या फिर Christian धर्में जो इस डंकी होती है, तो एक ही तरह की शादी होगी, यह uniform civil code नहीं कहता है, यह practice हो गई, कि किस तरीके से अपने culture को आप practice कर रहे हो, religion को practice कर रहे हो, लेकिन यहाँ पर जो laws होते हैं, मतलब marriage कब यहाँ पर गिनी जाएगी, कि इस तरीके से आपकी marriage जो है register की जाएगी, divorce इसी तरीके से divorce किया जाएगा, मतलब हर किसी की अलग-अलग तरीके हैं divorce करने की, मुझे इस तरीके से करना है, मुझे इस तरीके से करन अब उसका अगर हम article 44 देखते हैं तो वो uniform civil code के बारे में बात करता है वो कहता है कि state shall endeavor to secure for the citizens a uniform civil code throughout the territory of India पूरे territory में uniform civil code ये लाना state का काम रहेगा तो अब यहाँ पर जब हमारे सम्विधान में दिया हुआ है तो फिर क्या problem है? क्योंकि सम्विधान में अगर कोई चीज दी गई है तो वो तो लागू होनी ही चाहिए लेकिन ये direct to principles of state policy में दिया हुआ है direct to principle of state policy मतलब क्या है? कि एक guideline provide करती है state को मतलब जो सरकार है उसे कि इस पर based आप laws बना सकते हो अब यहाँ पर जैसे कि state जो है उसे अधिकार दिया गया है कि जैसे यहाँ पर state मतलब जो सरकार है जो मोदी जेओ बलेंगे मित्रो चलो कुस तूफानी करता है तूफानी मतलब क्या है? uniform civil code लागू कर दिया जाएगा मतलब सब एक तरीके से यहाँ पर divorce पास सकते हैं इस तरीके की चीजे जो है फो लाई जा सकती है लेकिन प्रॉब्लेम यहाँ पर यह है कि उसी में article 37 जो है वो कहता है कि यह enforceable नहीं है by any court मतलब कि अगर uniform civil code follow नहीं होता है इसके बावजूद हमारे समविधान में दिया हुआ है फिर भी अगर किसी court में आप ले जाओगे तो वो आप नहीं ले जा सकते हो अब दिखे हमारे directive principle of state policy में right to work का भी प्राउधान दिया गया है कि आपको काम करने का अधिकार है तो इसका मतलब क्या यह है कि जो unemployed है जिसे काम नहीं मिल रहा है वो जाएगा कि मेरा जो अधिकार है उसका violation हो रहा है और यहाँ पर मुझे काम नहीं मिल रहा है तो नहीं जा सकता है क्यों? क्योंकि यह direct to principle of state policy में दिया हुआ है वही अगर यह fundamental right में होता तो फिर जो इनसान है वो जा सकता था कि मेरा fundamental right wallet हो रहा है मुझे काम नहीं मिल रहा है तो इस तरीके से यहाँ पर direct to principle of state policies जो है यह guideline प्रुवाइड करते हैं और इसके बलबूते पर आप court में नहीं जा सकते हो मतलब यह enforceable नहीं है लेकिन उसी के साथ साथ यह fundamental in governance है मतलब governance करने में आपको अगर कोई चीज लाना है तो उसके लिए कार्णी भूत रह सकते हैं इसके basis पर आप कोई law ला सकते हो मतलब सरकार के पास अगर अच्छागासा पैसा आ गया सरकार को अगर ऐसा लगता है कि अब भारत ने बहुत तरक्की कर ली है अब भारत कभी पीछे आई ही नहीं सकता है भारत के पास sufficient पैसा है अब यहाँ पर हर इंसान को काम मिल सकता है तो हो सकता है कि right to work आज जो directive principle of state policy में है वो fundamental right में डाल दे मतलब आपका जो मुल्बुत अधिकार है वो बन जाएगा काम करना और अगर आप काम नहीं कर पा रहे हो अगर state आपको काम देने में सक्षम नहीं यह रही है तो फिर आप जो आर्टिकल 32 के तैय सुप्रिम कोट में जा सकते हो कि मेरा जो fundamental right है wallet हो रहा है तो directive principle के बारे में यह दो चीज़े काफी important है जो आपको याद रखनी है prelims perspective से अब देखिए अगर आप बाकी के directive principle के article देखोगे अगर आप 43 देखोगे तो उसमें state shall endure by suitable legislation ऐसा भी बोला गया है by suitable legislation लेकिन वो हमें article 44 में absent नदर आता है यहाँ पर सिब है कि state shall endure तो इसमें हम यह बोल सकता है जो duty है state की वो बाकी के directive principle के लिए ज़ादा है as compared to article 44 मतलब इसमें state की जो responsibility है duty है वो कम हो जाती है अब देखिए यहाँ पर हमेशा से डिबेट रही है कि fundamental right और direct to principle of state policy में से स्रेष्ट कोन सा है बड़ा कोन सा है अब इस पर कई निनने है supreme court के उसके बाद finally decide किया गया कि जो fundamental right है वो prevail करेगा मतलब वो स्रेष्ट है as compared to direct to principle of state policy उसके आद 1980 में मिनर्वा मेल केस होता है जिसमें जो supreme court है वो कहता है कि Indian constitution जो है वो found की गई है इन दोनों के balance पर मतलब दोनों जो है harmony के साथ चलने चाहिए अगर हम किसी को stress तक किसी को नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे तो फिर यहाँ पर harmony जो है वो बिगड सकती है जिससे की proper तरीके से कामकाज नहीं हो पाएगा तो जैसा कि अभी यहाँ पर देख सकते हो कि Supreme Court ने कहाता Indian constitution is founded on the bedrock of the balance between part 3 and part 4 to give absolute अभी यहाँ पर देखिए आर्टिकल 31C जो है यहाँ पर आता है पिच्चर में जो थोड़ा बहुत जो पिच्चर है उसमें climax लेकर आता है अब आर्टिकल 31C किया है तो आप यहाँ पर देख सकते हो आप पढ़ सकते हो लेकिन देखिए पढ़ने में मज़ा भी नहीं आएगा समझ में भी नहीं आएगा तो मैं हूँ ना example कि दुरू समझाने के लिए अब देखिए आर्टिकल 31C पर जाने से पहले हम थोड़ा background देख लेते हैं मतलब आर्टिकल 31A,B,C तीनों हम आजसान भस चब्दों में समझ लेंगे अब उस टाइम पर क्या हुआ करता था कि हमारी एकोनॉमी जो है वो बढ़ रही थी है ना अब तीनों जो सेक्टर है जैसकि प्राइमरी सेक्टर है, सेकेंडरी है, टर्शरी है प्राइमरी मतलब आप एक्रिकल्चर समझ सकते हो सेकेंडरी मतलब मैनेफेक्टरिंग समझ सकते हो टर्शरी मतलब सर्विस सेक्टर समझ सकते हो सर्विस सेक्टर में अच्छी भूम थी और ऐसे सिनारियो में मैनेफेक्टरिंग को हमें बढ़ाना था fundamental right में जो land है उसके भी अधिकार दिये हुए थे कि आप जमीन जो है हर इंसान को जमीन अपने पास रखने का अधिकार है खुद के पास और बिना इजाजत के अगर कोई उसे हडपना चाता है तो गलत रहेगा तो इस तरीके से यहाँ पर problems create हो रहे हैं क्योंकि सरकार जो है व लेकिन उसके तरूँच जमीन जो है वो ले सकती है दूसरा यहाँ पर Article 31B आता है जहाँ पर 9th schedule की बात की जाती है मतलब 9th schedule आता है 9th schedule में ऐसा था कि जो भी laws सरकार लेकर आती थी तो जो Supreme Court है उस पर judicial review लगा कर उसे खारिस कर देता था इसलिए सरकार 9th schedule लेकर आई मतलब 9th schedule में हम जो भी reforms लेकर आएंगे laws लेकर आएंगे और judicial review से बाहर रहेगा फिर आता है Article 31C अब इसके तहत क्या हो रहा था कि जो Socialist Directive Principle जो specified किये गए है Article 39B और Article 39C इसमें अगर सरकार जो भी changes लाती है तो यह fundamental right के उपर नहीं रहेंगे मतलब जो Article 14 और 19 है यह अगर violet होता है इन दो Article को change करने के पिछे तो यह invalid नहीं रहेगा मतलब सरकार अगर 39B, 39C जो हमारे समविधन में Article दिये गए है उसमें अगर changes करती है और उस changes के वज़े से Article 14 और 19 जो हमारा fundamental right है वो अगर हनन होता है वो अगर violet होता है फिर भी court में नहीं जा सकता है कोई भी इंसान अब Article 39B जो है वो यह कहता है कि जो state है उसका एक काम है जो ownership है उसे एक ही जगह पर materialize नहीं होने देना concentrated नहीं होने देना मतलब जो ownership और control है material resources के जो मी material resources होते हैं उसकी ownership और control जो है उसे distribute करना मतलब जो common good है मतलब लोगों का उदार हो उसके लिए distribute करना अब इसके पास अब लेमेल लाग में बता रहा हूं ऐसा हो नहीं सकता है लेकिन लेमेल लाग में हम समझने के कुशिश कर रहे हैं जैसे कि आपर बहुत पैसा हो गया है तो मोदी जी बो रहे है मित्रो इसके आद बहुत पैसा हो गया है गरिब हमें बाट तो अब उसके आद हमीशा जी आ पूरसे से वो concentrate हो रहे हैं, तो यहाँ पर ऐसे laws लेकर आए कि इससे दुसरों को भी फायदा मिले, जैसे कि हमारा income tax है, income tax progressive है, मतल़ जो जादा कमाता है, वो जादा income tax पे करता है, जो कम कमाता है, वो कम income tax पे करता है, तो इस तरीके से यह क्या हो गया, equality का हननन हो गया ना, क इससे कि आपको समझ में आ जाए, और article 39C जो है, वो भी यही कहता है, कि जो economic system है, उससे जो result आ रहे हैं, उससे अगर ऐसा हो रहा है कि wealth concentrate हो रही है, तो फिर वो भी नहीं हो सकता है, जो आम इंसान है, उसके भलाई के लिए यहाँ पर किया जाना चाहिए, तो यह article 39B और 39C कहता है, अब इससे right to equality, यह सब जो है, इसका हनन होता है, और उससे के सब आर्टिकल 19 जो है, उसमें हमें land से related भी, जो fundamental right है हो देखने को मिल रहा था, तो उससे भी निकाल दिया गया, उससे legal right बना दिया गया, तो यह सारी चीज़े हमें देखने को मिलती है, अब इससे हम अंदाजा क्या लगा सकते हैं, इससे अंदाजा है लगा सकते हैं, कि यह direct to principle के articles है, अब direct to principle के होने के बावजूर, इसमें कोई changes लाएग है, fundamental right violet होता है, तो आप court में नहीं जा सकते हो, मतलब यहाँ पर stressed कोन बन रहा है, direct to principle of state policy यहाँ पर stressed बन रहा है, तो अब आपको प जैसे कि Indian contract act है, civil procedure code है, sales of goods act है, transfer of property act है, partnership act है, तो यह सारी जो act है, इसमें अल्रेडी भारत जो uniform civil code अपनाता है, अब देखिए जो states है, मतलब हमारे आपर जो अलग-अलग states नजर आते हैं, उन्होंने hundred of amendments इसमें करके रखे हैं, और इसलिए जो secular civil laws है, उसमें भी diversity नजर आ कर रहा है, कोई state उसको लागो ही नहीं कर रहा है, तो इस तरीके से क्या हो रहा है, uniform act जो है, वो नहीं बन पा रहा है, अब देखिए, यहाँ पर एक catch यह भी है, कि अगर framers को यह लगता था कि uniform civil code जो है, वो पूरे भारत में एक जैसा लागो होना चाहिए, तो पूरी जो पार है, पूरी जो jurisdiction है, वो पारलेमेंट की हाथ में ही देती थी, मतलब वो जो चीज है, वो union list में देती थी, क्योंकि जो तीन list है, union list, state list, concurrent list, union मतलब सिप पारलेमेंट उस पर लाव बना सकती है, state subject मतलब सिप state उस पर लाव बना सकती है, concurrent मतलब दोनों ही उस पर laws बना सक तो अगर फ्रेमर जो है हमारे constitution के उन्हें ऐसा चाहिए था कि uniform civil code पूरे भारत में लागू हो तो फिर उसका jurisdiction पारलेमेंट के ही हाथ में देती थी union list में डाल कर लेकिन personal laws जो है उसे उन्होंने concurrent list में रखा अब देखें ये important हो जाता है personal law कौन से list में है ऐसा question पूछा जा सकत तो personal law concurrent list में है last year अगर हम देखते हैं तो law commission जो है उन्होंने uniform civil code जो है वो कहा था कि neither feasible nor desirable मतला feasible भी नहीं है मतला लागू भी नहीं किया जा सकता है क्योंकि as वो concurrent list में है तो अलग-अलग states उससे निकलने का रास्ता देखी लेगी अब देखें यहाँ पर सबसे बड़ा सव नहीं आता है muslims के लिए भी नहीं Christian के लिए भी अलग-अलग जगह उपर जो अलग-अलग community रहती है उनके लिए अलग-अलग laws है अब सिर्फ देखें British legal tradition जो है सिर्फ वही नहीं तो अभी Portuguese ने जो laws लेकर आयते जो French ने laws लेकर आयते वो भी अभी तक किसी पार्ट में operative है जैसे कि Portuguese जो है वो कौनसे पार्ट में दिव दमन वो सारे पार्ट में थे उसी के सासा French अकरा देखोगे तो Pondicherry वहाँ पर वो पार्ट में थे तो अभी भी कोई-कोई पार्ट में ये जो laws उन्होंने लेकर आयते अभी भी वो चल रहे है इसलिए यहाँ पर जो अंग् कश्मीर में और उसके बाद उसे रिपेल कर दिया गया अब जो मुस्लीम से कश्मीर के वो कस्टमरी लॉस के थूरू गवन किये जाते हैं जो की बहुत सारे ways में मुस्लीम परसनल लॉक के काफी अलग है रेस्ट आफ कंट्री में जो चलता है उससे काफी अलग है उसी के सा fundamental right to religion इससे हम कैसे attach कर सकते हैं मतलब अगर uniform civil code मतलब सारे के सारे देश में एक ही law कर लेकर आ जाते हैं हम तो क्या यहाँ पर हमारा जो fundamental right to religion है वो wallet हो सकता है तो इससे समझने के लिए हमें article 25, article 26 भी समझना पड़ेगा हमारे समवीधान का जो की fundamental right है अब देखे 25 क्या कहता है individual fundamental right of religion की बात करता है मतलब एक इनसान को अधिकार है individual person को कि वो अपना religion जो प्रपोगेट कर सकता है खुद जो religion है उसे वो follow कर सकता है और forceful जो है वो conversion नहीं किया जा सकता है यह सारे अधिकार जो individual fundamental right के तुरू मिलते हैं उसी के साथ साथ जो religious grounds होते हैं मतलब जो community है व वो आप देख सकते हो polity की सीरीज में मैंने chapter wise जो Indian polity लक्षमी कांत है वो किताब को chapter wise कवर किया है बहुत ही अच्छी तरीके से तो वो अगर आपने सीरीज नहीं देखिए तो जरूर देखिए उससे आपको बहुत फायता मिलेगा और इसका in-depth knowledge मिलेगा अब देखिए यहा back to principle में डाला गया और इसलिए हम यह बोल सकते हैं कि uniform civil court जो है उसे less importance दी गई freedom of religion के perspective से अब देखिए यहाँ पर जो Hindu leader थे और Muslim leader थी दोनों ने यह कोशिश की कि हमारे जो personal laws है उसे हम state regulation से बाहर रखते हैं कि बास state के उसमें कोई भी दखल अंदाजी नहीं रहेगी इसलि नहीं हो सका काफी attempt किये गया लेकिन फिर भी uniform civil court को DPSP में डाला गया और जो personal laws है उसे state regulation से बाहर नहीं रखा गया तब आपको uniform civil court के बारे में पूरी information जो है comprehensive information यहाँ पर मिल गई होगी अब next article यहाँ पर आता है जो Yemen है उसके regarding बात की गई है मतलब वहाँ पर युद्ध जो है वो हमें क्यों देखने को मिल रहा है तो इंडियन एक्स्प्रेस देंदू दोनों में यह article हमें देखने को मिलता है comprehensively थोड़ा extra information के साथ इतियास जो है वो देखने की कोशिश करेंगे क्योंकि international relation में अक्सर पूछा जाता है अरफ स्प्रिंग के बारे में पूछ सकत हैं तो दीके अरफ स्प्रिंग जो है वो हमें क्यों देखने को मिलता है क्योंकि Middle East countries अगर आप मोसली देखोगे तो वहां पर राजा जो है वो राज करते थे अब वही राजा जब राज कर रहे है तो जनता पर ध्यान नहीं देना उसके आपर गरे भी यह सब कुस देखने के बाद जो उठाव है आकरोश है लोगों का वो देखने को मिलता है और अलग-अलग countries में जहां पर हमें राजा जो है वो देखने को मिल रहे थे उन्हें हटा दिया जाता है जैसे कि Egypt लिबिया वहां पर जो भी राजा राज करते थे जैसे कि Egypt अगर हम देखेंगे तो वह यहां पर अगर आप देखोगे तो USA जो है USA और रशिया इन दोनों के बीच में लड़ाई तो हमेशा से चलती रही है अब यहां पर USA डेमोक्रासी स्थापित करने की बाद की जा रही थी इसलिए उन्हें सपोर्ट कर रहे थे मतलब जो अरफ स्प्रिंग हो रहा था तो उन उन्होंने सीरिया में जो राजा था उसे हटने नहीं दिया उसके साथ वो नहीं जाता था सीरिया येमेन में जो भी चीज़े हो रही है वहां पर इस तरीकी की हरकते हो अब इसलिए सीरिया में मुसली हमें रिजल्ट जो है वो देखने को नहीं मिलता है और येमेन में भी कोई result हमें देखने को नहीं मिलता है मतला आज भी वहाँ पर जो राजा है वही काम कर रहा था अब यहाँ पर हम यमेन जो है खास उस पर नजर डालते हैं सबसे पहले तो यमेन कहाँ पर आता है तो Middle East में हमें देखने को मिलता है यह आपको यमेन नजर आएगा उसी वह उप अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आमें सिविल वार्ट जैसे सिटूएशन जो है वो देखने को मिलती है जिसका फायदा यहाँ पर जो हाउती है वो उठाने की कोशिश करते हैं वो थे अब्दुल मलीक अल हाउधी अब ये एक rebel group है यमेन में जो अपना कबजा यहाँ पर जमाना चाहता है अब देखिए अगर आप यमेन की mostly अगर आप यह देखोगे religious perspective से देखोगे तो सुननी नजर आता है लेकिन जो हाउधी है वो है शिया अब शिया होने के वज़े से जो इरान है वो हाउधी को support करते हैं क्योंकि इरान में भी हमें शिया मुस्लिम जो है वो देखने को मिलते हैं और इनका यह बोलना था कि यह जो यहाँ पर राजा है यह इनका बिल्कुल उद्दार नहीं कर रहे हैं यह काभी पिछड़े हुए रहे हैं इन सब के वज़ इसलिए हो चाहते हैं कि हमारा यहाँ पर राज रहना चाहिए तो जैसा कि अब यहाँ पर देख सकते हो यह है शिया मेजोरिटी कंट्री मतलब इरान जो है वहाँ पर आपको शिया नजर आएंगे उसी के साथ-साथ यहाँ पर साओधी अरेबिया अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको सुननी नजर आएंगे अब यह दू जो कंट्री मिडल इस्ट के सबसे पावरफुल कंट्री बनने के लिए कोशिच करते रहते हैं जैसे कि अगर हम एशिया में देखते हैं तो भारत और चायना है उसी तरीके से यहाँ पर इरान और साओधी अरेबिया जो है वो यहाँ पर पावरफुल बनने की कोशिच करते रहते हैं इसे दोनों में आपसी लड़ाई जो है वो तो वैसे ही चलती रहती है अब यहाँ पर येमेन में इरान के लिए बहुत अच्छा होगा जो हावती है वो शिया है तो अगर यह कंट्री शिया के थूरू पा जो हाँ के जो मतलब राजा है राजा हम बोल सकते हैं प्रेसिदेंट कुछ भी बोलो तो उन्हें वो सपोर्ट करना चाते हैं मगर देखे यहाँ पर प्रॉब्लम क्या होता है कि जो हावती है वो यहाँ पर अपना कबजा धीरे धीरे जमाना शुरू कर देते हैं अब मिलि जो है उनके तरफ से यहाँ पर कबजा जो है वो जमाली आ जाता है तो साओधिय अरिपया भी अब वार पर छेड़ जाता है अब वार के धारान होता ऐसा है कि यहाँ पर यह दोनों जो आपस में ही वार पर थे तो जो अली अब्दुला शाली है यह इनको मारने की कोशिश करते हैं यह बोलते हैं कि जहाँ पर यह रुके वे थे एहमर यह बोलते हैं कि साओधिय अरिपया को कि यह जो शिया है उनका यहाँ पर कबजा है मतलब वो यहाँ पर उनका अड़ा है लेकिन एहमर जो है वहाँ से बचकर निकल जाते हैं उसके बाद फिर यह हाउती जो है उसका साथ देना शुरू करते थे कि भाई, अब मैं तुम्हारे साथ हूँ, अपनों ने ही धोका दिया, अब मैं कहा जाओ, अब तो दुश्मन को ही गले लगाओंगा, भले ही मौत क्यों न पाओ, अब देखिए यहाँ पर जो शाली है, उसके साथ कुछ प्रॉब्लम्स होत जो मिलिटरी की चीफ है, उनके साथ मिलकर काम करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर धिरे-धिरे होता क्या है, जो होतीज है, वो यहाँ पर सना को जो है, पूरी तरीकी से उनका कैप्चर हो जाता है, फिर हादी जो है, वो यहाँ पर समझते हैं कि भाई, अब अपने बस की बात नहीं है अब अपने को यहां से भागना पड़ेगा तो जो मसूर हादी है यह यहां पर resign कर देते हैं और उसी के साथ साथ पहले तो वो जो add-in है यहां पर भाग जाते हैं और फिर उसके बाद साओधी अरियाबे जो है वहां पर जमा लेता है तो यह सारी चीज़ें यहाँ पर हमें देखने को मिलती है तो मतलब आपको background जो है वो समझ में आ गया होगा एक outline आपकी आ गई होगी कि किस तरीके से आपर Saudi Arabia और Yemen के बीच में जो war है वो हमें देखने को मिल रहा है और war के बाद जो यहाँ पर दो ports पर जो shooting की गई थी drone के जरीए जो होटीज है उनकी तरफ से तो यह तो हमने देखा है उसका impact जो है वो भी हमने अल्रेडी देखा है अब देखें जो north side है अगर north side हम Yemen का देखते हैं तो वो hilly और काफी fertile land हमें वहाँ पर देखने को मिलती है और oil reserve जो है वो भी वहाँ पर देखने को मिलते है और अगर हम southern part देखते हैं तो वो mostly desert ही है इसलिए अगर economic perspective से भी देखा जाए तो northern side जो है वो काफी important है population अगर आप देखोगे तो country की population 27 million है और most of the population जो है वो north में ही रहती है और उसे के साथ GDP per capita अगर आप देखोगे तो 944 dollars है मतलब भारत की जो per capita है उसके आधे से भी कम तो यह जो information है इस पर भी question जो है वो पुझा जा सकता है geographic perspective से इस पर question बुझा जा सकता है पॉलिटी में भी इस पर question आ सकता है तो यह सारी information है जो आपको पता रहनी चाहिए तो अब next article यहाँ पर आता है pipe dreams ground reality अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर बात की जा रही है जो union budget है उसमें जो हमारी finance minister है उन्होंने जल जीवन mission के तहट जो piped water है वो सभी rural household को provide करने की बात की दी 2024 तक अब यहाँ पर जल जीवन mission इसके कौन-कौन से mission है तो यह 4 mission basically important होते हैं जो हमारे exam perspective से बहुत important है यह 4 mission exam में पूछे जा सकते हैं pipe water supply जितने भी rural household है 2024 तक दुसरा है कि यहाँ पर जो बाकी central और state government schemes है उसके साथ coverage में यह जो scheme है यह पूरी की जाएगी उसी के साथ यहाँ पर local infrastructure जो है वो create किया जाएगा जिससे की rainwater harvesting हो सके rainwater harvesting मतब पानी जो आता है उसे बचा कर रखना जिससे के हमारी groundwater जो है वो recharge की जा सकती है तो groundwater recharge management of household wastewater यह सब agriculture में reuse हो सके इसके लिए काम कर सकते हैं जल जीवन mission के तहत उसी के साथ साथ यहाँ पर supply side management जो है water का local level पर उसकी भी integrated demand यहाँ पर supply proper तरिके से किया जा सके तो यह 4 mission है जल जीवन mission के जो की बहुत important हो जाते हैं अब देखिए यहाँ पर author जो है वो बात कर रहे हैं कि आप यहाँ पर पानी supply करने के तो बात कर रहे हो लेकिन एक तरफ अगर देखा जाए तो 70% of groundwater जो है वो pollute हो चुका है उसलिए जो लोग है वो यहाँ पर आरो का इस्तमाल कर रहे हैं आरो मतलब क्या होता है reverse osmosis अब देखिए यह जो osmosis और reverse osmosis है science and technology perspective से important जाता है तो यह समझ लेते हैं सबसे पहले osmosis समझते हैं तो यहाँ पर आपको दो तरीकी का पानी है बिच में membrane है एक तरफ साफ पानी है जो आपको पूरा blue color में नजर आ रहा water है उस तरफ मतलब जो fresh water है वो बहेगा जो oceanic water है उसकी तरफ अब यहाँ पर reverse osmosis process जो है उसमें इसका उल्टा होता है इसका उल्टा मतलब क्या है कि जो salty water है मतलब जो oceanic water है वो बहेगा fresh water की तरफ यही हमें जो reverse osmosis है मतलब जो आरो का पानी उसमें नजर आता है जहाँ आपर जो oceanic water है वो साफ होता है तो अब आपको reverse osmosis जो अच्छी तरी के समझ में आ गया होगा काफी important है और उसी के सचसाथ अगर हम सिप unpolluted source देखते हैं water का तो वो जो water flood plain जो होता है river का वहाँ पर जो देखने को मिलता है सिप वही unpolluted है flood plain मतलब कौन से है तो यहाँ पर अगर river बह रही है तो यह जो है इस side और इस side आपको नजर आ रहा है यह है flood plains यहाँ पर जो हमें पानी देखने को मिलता है वही सिप unpolluted बचा हुआ है यही सिप unpolluted source है बाकी अगर हम unpolluted water का source देखते हैं तो जो natural mineral water है जो forest के underline देखने को मि जिससे कि हम contamination जो है उसे avoid कर सकते हैं क्योंकि एक बार यह level नीचे आ गई तो फिर यह भी contaminated हो जाएगी और फिर हमें जो unpolluted water है वो नहीं मिल पाएगा देखिया यहाँ पर अगर हम local और sustainable scheme की बात करते हैं यहाँ पर जो renowned scientist है MS. Swaminathan उसी के ससत H.A.Ligate इनकी यहाँ बात की जाती है जिन्होंने बहुत अच्छी तरीके support किया था local और sustainable scheme को अब यहाँ पर initiate की गई थी यमूना पला floodplain scheme Delhi 2009 में जिसके तहित क्या हुआ था कि जो Delhi Gel Board इन्होंने quality water जो है प्रोवाइड किया था million of लोगों को Delhi के और इसके वाज़े से great economic returns भी देखने को मिल रहे थे जै उसी के सासा जो western और eastern घाट के जो forest aquifires है वहाँ पर भी हमें unpolluted water देखने को मिलता है तो इस तरीके से अगर हम कोई scheme यहाँ पर generate करे तो हम unpolluted water जो है उसे बचा सकते हैं क्योंकि आज बहुत जरूरत है हमें unpolluted water को बचाने की और इसके लिए यहाँ पर एक बहुत है उसे हम water century करके declare करते जैसे कि हम national park tiger reserve ऐसे declare करते हैं जिससे कि हम उसकी अच्छी तरीके से देखबाल कर सके और दीके आरो का पानी जो है वो तो काफी महंगा होता है इसलिए यहाँ पर जो गरीब इंसान है वो तो अफूर्ट नहीं कर पाएगा वो अफूर्ट नहीं कर जिससे health खराब होगी तो उसे nation के asset को ही खतरा हो सकता है तो इसलिए यहाँ पर काफी problem हो रहे है और काफी जरूरी है कि जो unpolluted source है उसे यहाँ पर बचाया जाए क्योंकि आज अगर हम इस पर ध्यान नहीं देंगे तो amazing gift जो है natural infrastructure का वो यहाँ पर खो जाएगा फिर artificial infrastructure हम कि अपना भी create करने की कोशिश करें उससे कोई अच्छा खासा फर्क पढ़ने वाला नहीं है तो यह एक बहुत अच्छा solution है जो कि हमारे answer writing में भी काफी helpful रह सकता है यह point से अच्छे खासे mark जो है वो बढ़ सकते हैं तो यह पूरा scenario इस article में दिया हुआ है अब next article यहाँ पर होगे तो इसके symptoms हमें इस तरीके के नजर आते हैं fever होता है काफी जादा कफ, runny nose, red, watery eyes इस तरीके के हमें नजर आती है और खास चीज जो है वो यहाँ पर है red, blotchy, rashes इस तरीके के rashes जो है वो आपको नजर आएंगे अब देगे missiles और उसके साथ है rubyala इन दोनों में काफी confusion होता है लेकिन यहाँ पर जो measles है तो वो एक viral infection है respiratory system का, measles जो है काफी contagious disease है जो कि spread होता है contact के थूँ, infected, mucus और उसे कहसा सा saliva के थूँ, rubyala जो है यह contagious disease है जो कि mostly children को affect करता है और symptoms जो है उसमें भी हमें rashes, fever, eye readiness यह नजर आते हैं और usually mild होता है kids में लेकिन most serious होता है pregnant women में तो यह जो एक pregnant women है यह एक काफी important factor बन जाता है इसको distinguish करने का और इसलिए हमें पता रहना चाहिए अब देखें आपर measles जो है highly contagious viral disease है मतलब यह virus से होता है और उसी के साथ साथ जो death है young children में globally उनका एक बहुत बारा कारण बन जाता है और उसी के साथ साथ यह काफी safe भी हो सकता है मतलब इसके लिए effective vaccines available है तो अगर vaccines ली जाती है तो इसे बचाया भी जा सकता है तो फिर क्यों यहाँ पर outbreaks देखने को मिल रहे है क्यों यहाँ पर vaccines जो है वो नहीं ली जा रही है इसका सबसे बड़ा कारण है trust trust नहीं है अब देखें अगर आप देखोगे 30% cases जो है वो बढ़ गई है worldwide उसी के साथ साथ यहाँ पर क्यों बढ़ी है क्योंकि यहाँ पर vaccine hesitancy जो है वो देखने को मिल रही है मतलब जो vaccines है उसे लगाने के लिए refuse कर दिया गया है कि नहीं हमें vaccine जो इसका इस्तमाल नहीं करना है अब क्यों मतलब कि यहाँ पर लोगों को जान सिर्फ 52% लोगों उन्हें 32-33% अगर हम देखते हैं तो उन्होंने कहाए कि probably effective हो सकती है 48% जो उन्होंने कहाए कि इसके serious side effect हो सकते हैं मतलब आप सोचे कि इतने लोगों को लगता है कि इसके serious side effect होंगे और 38% लोग जो उन्हें लगता है कि यह actually disease को cause करती है मतलब इसके लोग है वो भी इसका इस्तमाल नहीं करना चाते हैं और मतलब जो vaccines है उसका refusal देखते हैं और इसलिए 900% biggest increase हमें देखने को मिला है first 6 months इस साल के अगर हम compare करते हैं पिछले साल के महने से अब देखिए last month अगर हम देखते हैं तो UK, Greece, Czech Republic यह जो countries है इन्होंने elimination status घोशित कर द किया है क्योंकि फिर से यहां पर outbreak हमें देखने को मिल रहा है अब देखिए 2018 की जो study है उसने found किया है कि awareness जो है वो proper तरीके का नहीं है यह सबसे बड़ा reason है जहां पर 45% of the children जो है वो vaccination लेते नहीं है 121 Indian districts है जहां पर higher rate of unimmunized children है मतलब उन्हें immunized नहीं किया गया है इस vaccine के through इसलिए हमें सबसे ज़रूरी है कि जो awareness है वो proper तरीक से create करना पड़ेगा किस तरीके से create कर सकते हैं जो social media है उसके तुरू यहां पर कर सकते हैं social media इसमें बहुत important role play कर सकता है जिससे कि हम यह जो information है यह spread कर सके facebook जो है वो यहां पर जो fake news है उसके बजा अगर अच्छी news spread करने लग जाए तो इसका काफी अच्छा इस्तमाल हो सकता है अब देखिए आपर जानना बहुत जरूरी है कि जो missiles है यह vaccine lifetime protection provide करती है इस virus के उसे के साथ साथ जो बाकी के infection होते हैं उससे भी बचाती है और इसके वज़े से क्या होता है जो immune cell है उसे वो खत्प कर देती है जिससे की जो children है वो यहाँ पर safe हो जाते हैं कि उन्हें यह चीज़े जो है वो नहीं होगी इससे हम इसके outbreak से भी बस सकते हैं क्योंकि अगर यह होता है तो काफी problems create होते हैं और इसलिए मैं आपसे भी कहता हूँ कि यह जो चीज है जैसे कि हम यहाँ पर discuss करते हैं तो जो society क बेटर बना सकती है वो चीज़े आप share किया किजिए मतला आप point बता दिया किजिए कि यहाँ से यहाँ तक का वीडियो जो है वो देख लो शायद आपको helpful हो सकता है इतना बड़ा वीडियो देखने की ज़रूरत भी नहीं है हर इंसान को लेकिन यहाँ पर अगर आप जो छ friendly meat के बारे में बात किया गया है अब देखिए यहाँ पर हमें जो exam oriented important चीज़े हैं वो समझना जरूरी है यहाँ पर जो primary producer होते हैं मतलब आपको कितनी energy मिलती है वो यहाँ पर आप pyramid देख सकते हो मतलब जो primary producers होते हैं उन्हें यहाँ पर सबसे जादा energy मतलब अगर आप यह रहे थी तो इन्हें सिर्फ 10% energy मिल रही है मतलब आप सोचिए कि पहले plants को 100% फिर जो plants को खा रहे हैं उन्हें यहाँ पर सिर्फ 10% उसकी energy जो है वो प्राप तो रही है फिर जो plants को खा रहे हैं अगर कोई उन्हें खाते हैं मतलब यहाँ पर secondary consumers आ जाते हैं मतलब for example अगर को consumer हो गए उन्हें सिर्फ 0.1% मिलती है और फिर जो apex हो जाते हैं उन्हें सिर्फ 0.01% जो है उतनी energy यहाँ पर प्राप्त होती है मतलब सोचिए कि हम जितने non vegetarian होते जाएंगे उतनी कम energy हमें मिलती रहेगी सबसे जादा energy कम मिलेगी जब हम plants को directly खाएंगे तब जाकर हमें सब से जादा मतलब वो भी 10% energy जो है वो मिलती है तो यहाँ पर author कहते हैं कि जो meat है जो meat खाने वाले लोग है वो यहाँ पर secondary consumer में आएंगे but obvious है कि अब यहाँ पर secondary consumer यह mostly हो सकता है tertiary consumer में भी आ जाए तो उन्हें इतनी कम यहाँ पर energy जो है वो मिलती है और meat produce करने के लिए जो cow है goats है chicken है उन्हें यहाँ पर पालते हैं उन्हें यहाँ पर feeding करते हैं और उसके बाद फिर उन्हें खाते हैं मतलब आप सोचे ए कि यहाँ पर author कहते हैं कि जो 9 calorie food feed किया जाता है chicken को उसमें का सिर्फ एक calorie हमें मिलता है और यहाँ पर इतनी meat industry रहने के बावजूद इतना one third of the world water consumption जो है वो animal products पर हमें खर्च करना पड़ता है उसी के सासा जो poultry है उसके लिए anti-biotex जो है वो भी इसका भी इस्तमाल किया जाता है जिसका बुरा असर animals के health पर हमारे health पर पढ़ सकता है इसके लिए यहाँ पर जो author है वो बताते है clean meat के बारे में clean meat को lab grown या in vitro या यह जो meat है हमें animal की body पर नजर नहीं आने वाला है अब यह जो clean meat है इसके benefit क्या हो सकते है sustainability हो सकती है environment friendly रहेगा क्योंकि यहाँ पर हमें इतनी सब कुछ मगजमारी करने के जरूरत नहीं रहेगी उसे के सासा animal welfare animals को हम यहाँ पर मार नहीं रहे हैं उनका अननन नहीं हो रहा ह मतलब जो food wave है वो हम proper तरीके से maintain रख रहे है food safety भी रहेगी क्योंकि यहाँ पर हमें अच्छी तरीके से पता है जो animal को हम खा रहे हैं वो किस तरीके का रहा है उसे कौन से बिमारी रही है यह समा में पता नहीं रहता है तो यहाँ पर food safety भी रहती है अब यह किस तरीके से produce क यहाँ पर निकाला जाता है मतलब जो growth serum होता है जिससे की जो tissues है जो cells है उसकी growth होती है इन तोनों को mix किया जाता है और उसके बाद एक muscle जो है वो बाहर grow किया जाता है और फिर उसके बाद यहाँ पर clean meat जो है वो serve किया जाता है मतलब आप सोचिए जिस तरीके से हमें बाहर जो production है वो देखने को मिलता है मतलब जो reproduction system है वो बाहर जो शरीर के बाहर देखने को मिलती है उसी तरीके से जो meat है वो भी हम शरीर के बाहर यहाँ पर produce कर रहे हैं मतलब किसी को मारने की जरूरत भी नहीं पड़ रही है यहाँ पर muscle tissue निकाल कर जो growth serum है वो निकाल कर दोनों को merge करके यहाँ पर muscle जो है वो grow किया रता है और normal muscle grow होता है जिससे के हमें clean meat मिलता है जो की pure होता है sustainable होता है environment friendly होता है और उसी के साथ साथ एक safe food हमें खाने को मिलता है तो यह जो stages है यह भी काफी important है exam में पूछे जा सकते हैं इस तरीके से अगर अगर आपको समझ में नहीं आया होता है अब तकी यह वाला जो article है कि parliament कैसे diminished हो रही है तो यहाँ पर बात की जा रही है कि parliament में आपर number of bill जो है वो पास करने की बात की गई है कि most productive है आपर session हमें देखने को मिला है अब reason क्या बताया गया है कि most productive session है कि number of bill जो है यह बहुत पास करने के वज़े से यहाँ पर productive session माना जा रहा है लेकिन जो productivity है वो क्या quantity पर दिखनी चाहिए कि कि कितने bill पास किये गए है quality पर नहीं देखनी चाहिए कि कि किस तरीके से bill पास किये गए है तो इसलिए यहाँ पर author जो है वो कह रहे है कि productivity quality में रहती है quantity में नहीं अब यहाँ पर देखना होगा कि ठीक है आपने इतने सारे बिल्ट जो है यहाँ पर पास किये हैं लेकिन जो important बिल्ट है उस पर आपने वक्त कितना दिया है अगर आप time allocation देखते हो important legislative business के लिए मतला जैसे जम्मो एनकर्ष में reorganization हो गया triple तलाक हो गया national medical council हो गया तो यह सिर्फ four hours का था in the upper house मतला इतने कम वक्त में इतने important decisions जो लिये जा रहे हैं मतला बिना स्यला मस्वरा के बिना यहाँ पर जो अच्छी तरीके से debate होने के बिना यहाँ पर कोई मतला अच्छी तरीके से जो चर्चाय होती है वो कुछ भी नहीं ह करती है लेकिन इतना कि बतब फटा फट फट फटा फट से बिली पास हो रहे हैं तो अकर इस तरीके से बिल पास किये जाते हैं तो जो effectiveness होता है governance में वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है अब यहाँ पर जो सर्वपली दराराक कृष्णन है उनकी एक idea यहाँ पर emphasis की जा हैं यहाँ पर जो parliament है उसका हमेशा से यही रहा है कि legislative or deliberative business जो है वो लोगों का जो representation है वो ध्यान में रखकर लिये जाए मतलब proper तरीके से जो लोग है उन्होंने यहाँ पर चुन कर दिया है तो लोगों का यहाँ पर उद्दार हो तो लोगों की जिस तरीके से mentality है जो उनक जो मतलब चर्चाओं की जो regulation से उससे बार डोकर उससे बाहर निकाल कर जो bill है वो फटापट पास करना चाता है तर कहता है कि एक वक्त वो भी था कि bill अगर पास करना है और important bill है तो जब parliament शूरू होता है उससे पहले ही parliament को शूरू कर दिया जाता था और late तक बैठा जाता जिससे की important bill जो है उससे ज़ादा ज़ादा वक्त दिया जा सके लेकिन आज फटापट फटापट bill जो है उससे पास किया जा रहा है तो यहाँ पर आप यह जो points है वो उसमें include कर सकते हो तो finally हम map based exercise देख लेते हैं तो यह हमारे खुबसूरत धर्दी जब हम zoom करते हैं तो हमें भारत नजर आता है अब उस lake तक पहुँचने के लिए हमें African continent के महां जाना पड़ेगा तो कहां जाना पड़ेगा वेस्ट में चलो फिर यहाँ पर हम Middle East पर आते हैं जो कि हमने तो यहाँ पर आपको युगांडा, केनिया, तांजेनिया नजर आ रहा होगा और यही पर वो lake है जी हाँ यही वो lake है क्या नाम है यह है lake Victoria तो आपको पता जल क्या होगा कि कौन से lake की हम बात कर रहे थे यहाँ पर युगांडा, केनिया और तांजेनिया आपको देखना है और लेक Victoria जो है यह आफरिका का सबसे बड़ा लेक भी माना जाता है तो यह है लेक Victoria इसके regarding information आपने अल्रेडी लिख ली होगी ऐसी में उमीद करता हूँ और उसी के साथ साथ जो भी information इन countries के regarding भी आपको होगी वो भी आपने लिखी होगी जैसे कि capital currency यह सब तो यह है लेक Victoria तो यहाँ पर prelims का T20 जो है उसमें आप यहाँ पर देख सकते हो first woman officer है जिसने deputy air at tech इसका Moscow में charge लिया है तो इनका नाम है अंजली सिंग यह पहली country की पहली women officer बनती है तो यह नाम काफी import जाता है किसी भी exam में यह जो नाम है यह पूछा जा सकता है over embassy at Moscow दूसरी यहाँ पर winter में खासकर क्योंकि winter में हमने देखा है कि वहाँ पर pollution की level बहुत जादा बढ़ जाती है उसका कारण क्या है क्योंकि जो fog है वो हमें देखने को मिलता है जिससे कि pollutants है उसे वो अड़ाते है और इसलिए pollutants की संक्या महाँ पर बढ़ जाती है खासकर जो PM 2.5 PM 10 है उसी के सा साथ जो stable burning है वो भी इस दवरान हमें देखने को मिलती है जिससे कि pollution की मातरा और जाधा बढ़ जाती है इसलिए इस दवरान pollution को कम करने के लिए odd event rule जो है वो लाया जाता है और इसमें भी जो women है और two willards है उसे exemption मिल जाएगा ऐसा कहा जा रहा है नेक्स्ट यहाँ पर Chinese NYC है उन्होंने कहा है कि CPEC जो है उसका काम second phase में आ गया है अब देखिए CPEC चाइना पाकिस्तान economic corridor इसके regarding मैंने already separate video बनाया हुआ है तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देखिए उसमें मैंने जो पाकिस्तान PO के है उसमें कि CPEC देखने को मिलने वाला है चाइना पाकिस्तान economic corridor जो PO के में से गुजरने वाला है अब PO के भारत की sovereign territory है भले disputed हो लेकिन भारत की sovereign territory में मानी जाती है और उसमें से अगर कोई चीज जा रही है तो यह अच्छी चीज नहीं है diplomatically अब देखिए पाकिस्तान यहाँ पर क्य क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यह port side है और उसी के साथ साथ जब भी चायना को कोई भी चीज इंपोर्ट करने पड़ती है और यहाँ पर क्या हुआ है उसने सीधा यहाँ से जब रास्ता बांदिया तो यहाँ पर इस area में वह easily जो इंपोर्टिंग है वो कर स इसलिए चायना के perspective से काफी helpful रहता है डिटेल में आप वो वीडियो देखिए अगर आपने CPEC का वो वीडियो नहीं देखा है और आपको और जानकारी इसके बारे में चाहिए हो तो यह हमारे वीडियो का end वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो share जरू किजिए मिलते ह अगले वीडियो में जय है